नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Internet की नई क्लास में। ये हमारी Internet की क्लास नंबर नौ है और इस क्लास के अंदर हम लोग Gmail की सभी settings के बारे में सीखेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो सेटिंग का वीडियो है ये कई पार्ट में होने वाला है, जिसमें हम लोग Gmail की जो सेटिंग सीखने वाले हैं उसका ये पहला पार्ट है। इसी तरीके से और भी पार्ट आते रहेंगे और धीरे-धीरे करके हम लोग Gmail की सभी सेटिंग को जो है सीख लेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर जो भी आप इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर अपने ईमेल आईडी को लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आप कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लीजिए, उसके अंदर आपको जो है गूगल ओपन करना है और उसके अंदर आपको लिखना है Gmail लॉगिन। जैसे ही आप जो है Gmail लॉगिन करके लिख करके सर्च करेंगे तो ये जो पहली वाली वेबसाइट मिलेगी, आपको जस्ट इसी पर क्लिक कर देना है और इसके बाद जो है आप जो है Gmail में लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन होने के बाद जो है आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि आप जो है ईमेल कैसे भेज सकते हो। आज हम लोग जो है सभी सेटिंग को धीरे-धीरे करके सीखने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग ऊपर से ही बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको सर्च मेल का एक जो है सर्च बॉक्स दिखाई देता है। इसके अंदर क्लिक करके आप किसी भी नाम से जो है कोई मेल अगर आपको आया है डायरेक्ट आप यहाँ पर जो है सर्च कर सकते हो। यानी कि अगर आपके पास ढेर सारे ईमेल आ गए हैं और आपको वो ईमेल पता है किस नाम से आया था, तो आप सीधा-सीधा यहाँ पर जो है उस नाम को टाइप करके सर्च करके ऊपर ही उस ईमेल को पा सकते हैं। इसी सर्च बार के नीचे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है जो कि है सेलेक्ट का ऑप्शन। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप एक ही बार में जितने भी यहाँ पर ईमेल दिखाई देंगे उन सभी को सिलेक्ट कर सकते हो। बस आपको इस पर क्लिक करना है। आप देखोगे दो ईमेल हमारे पास आए थे और दोनों ईमेल जो है सिलेक्ट हो गए हैं। अगर आप इसको अनचेक कर दोगे और केवल और केवल एक ही ईमेल को सिलेक्ट करना है तो आप इस बॉक्स पर क्लिक करोगे, एक ही ईमेल सेलेक्ट होगा, दूसरे को सिलेक्ट करना है तो इस तरीके से करना होगा। तो इसको जो है अनसेलेक्ट कर देते हैं। एक ही बार में दोनों को सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे तो आप देखोगे इसके बगल में और भी बहुत सारे ऑप्शन है। तो थोड़ा थोड़ा इनके बारे में भी जान लेते हैं। पहला ऑप्शन है आर्चीव का। ये ऑप्शन तब हमारे काम में आता है जब हमको यहाँ से इनबॉक्स से ईमेल को हाइड करना होता है। जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपके इनबॉक्स से जो मैसेज है वो हाइड हो जाएंगे। जब आप इस पर क्लिक करिए, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो मैसेज थे वो हाइड हो गए हैं। अगर दोबारा से आपको वो मैसेज को यहाँ पर लाना है तो इसके लिए आपको मोर पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल मेल का।
आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो भी आपने आर्चिव मैसेज रखे होंगे वो सारे के सारे दिखाई देंगे। सभी को सिलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मूव टू इनबॉक्स का। आप ये देख सकते हो, इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये वाला मैसेज जो है वहाँ पर आ गया है इनबॉक्स में। हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर वो मैसेज वापस आ गया है। तो यहाँ से आपको ये वाला पहला वाला जो ऑप्शन है वो समझ में आ गया होगा। अगला ऑप्शन है रिपोर्ट स्पैम का। अगर आपके पास कुछ ऐसे ईमेल आते हैं जो फालतू के ईमेल हैं, स्पैम है, यानी कि उससे आपको कंप्यूटर को खतरा है, उसमें वायरस वगैरह है और आप जो है वो ऐसे ईमेल नहीं चाहते हो, तो आप जो है यहाँ पर जो है रिपोर्ट भी कर सकते हो इस ईमेल के थ्रू और दोबारा से वो आपको ईमेल नहीं मिलेंगे। अगला जो ऑप्शन है वो है डिलीट का। ये ऑप्शन का इस्तेमाल करके हम जो है किसी भी ईमेल को डिलीट कर सकते हैं। बस आपको उस ईमेल को सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे इसके बाद जो है डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा। आप आराम से जो है इसे डिलीट कर सकते हो। समझ में आ रहा है? इसके बाद जो है अगला ऑप्शन है मार्क एज अ रीड। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप बिना ईमेल को पढ़े, यानी जो मेल आया है बिना उसको पढ़े उसको मार्क कर सकते हो, यानी उसको रीड कर सकते हो। पढ़ना नहीं है, बस वो मार्क हो जाएगा रीड के लिए। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देखोगे ये जो पहला वाला ईमेल है ये कुछ का इसका जो कलर है थोड़ा सा कम हाईलाइट है, लेकिन दूसरे वाले का कलर ज़्यादा हाईलाइट है। इसका कारण ये है कि ये वाला ईमेल मैंने जो है पढ़ लिया है, लेकिन इसको मैंने नहीं पढ़ा है। तो अगर आप ये चाहते हो कि आप इस मैसेज को पूरा पढ़ो भी नहीं, फिर भी जो है मार्क हो जाए, रीड हो जाए, तो आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हो। अगला जो ऑप्शन है ये है स्नूज का। ये ऑप्शन तब हमारे काम में आता है जब हमको एक ईमेल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और हम जो है उसे बाद में भी देखना चाहते हैं। तो आप इसके अंदर जब डाल दोगे तो जब भी आप ईमेल को ओपन करोगे, यानी Gmail को लॉगिन करोगे, तो ये आपको जो है वहाँ पर जो भी टाइमिंग आपने सेट की होगी उसी टाइमिंग पे आपको वो ईमेल दिखाई देगा। कैसे सेट करना है, देखिए ये स्नूज यहाँ पर भी है और स्नूज यहाँ पर भी है। जब आप स्नूज कर दोगे तो ये वाला जो ईमेल स्नूज करोगे वो इस वाले जो है ऑप्शन में आ जाएगा। ठीक है, करके मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं जो है यहाँ पर दोनों को पहले अनचेक कर देता हूँ। ये वाले जी जो पहला वाला ईमेल है इसको जो है स्नूज करते हैं, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से देखिए कुछ टाइमिंग आएगा। कोई भी एक टाइमिंग आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर आप अपना खुद का जो है टाइम सेट करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से टाइम और डेट सेट करने का ऑप्शन आएगा। आप कोई भी डेट सेट सेट कर सकते हो और यहाँ पर क्लिक करके टाइम भी चेंज कर सकते हो और सेव पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ से देखिए ईमेल जो है हाइड हो चुका है और वो स्नूज में चला गया है। हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद जब ये लोड लेगा तो आप देख सकते हो ये यहाँ पर ईमेल जो है आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, इसके बाद जो अगला ऑप्शन है ये है ऐड टू टास्क। इस पर क्लिक करके आप इस ईमेल को एज ए टास्क के रूप में जो है सेव कर सकते हो। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप इस ईमेल को मूव कर सकते हो किसी दूसरे फोल्डर में। जब आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी सारे फोल्डर यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, सोशल का, अपडेट का, फार्म्स का, प्रमोशन, स्पैम, थ्रास, और यहाँ से आप क्रिएट न्यू पर क्लिक करके एक नया फोल्डर भी बना सकते हो।
ये सारे के सारे फोल्डर आपको यहाँ पर भी मिलेंगे। जैसे सोशल वाला फोल्डर देखिए यहाँ पर है, इसके अंदर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप मूव कर सकते हो। अगला जो ऑप्शन है यहाँ से आप लेबल क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि ये सारे लेबल हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर भी लेबल का ऑप्शन है। इस पर क्लिक करके एक नया लेबल क्रिएट कर सकते हो। जब हम यहाँ की सेटिंग पढ़ेंगे तो ये भी आपको समझ आ जाएगा। अगला जो ऑप्शन है ये जो थ्री बिंदी का, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको मार्क एज ए रीड मिल जाएगा, जो हमको यहाँ पर मिला था। इसके बाद मार्क एज ए इम्पोर्टेंट, कोई ईमेल अगर आपको इम्पोर्टेंट लगता है तो आप यहाँ पर जो है उसको मार्क कर सकते हो कि ये ईमेल इंपॉर्टेंट है और आपको इम्पोर्टेंट वाले फोल्डर में मिलेगा। ये सारे के सारे फोल्डर यहाँ पर भी मिलेंगे, जो कि मैं आगे आपको बताऊंगा। फिलहाल थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर भी समझ लेते हैं। ऐड स्टार का मतलब ये है, इस ऑप्शन पर जब आप क्लिक कर दोगे तो ये जो ईमेल आपने सेलेक्ट किया है ये वाला जो है स्टार वाले फोल्डर में आ जाएगा। फिलहाल अभी जो है मैं इसको भी करके दिखाऊंगा। अगला जो ऑप्शन है वो है फ़िल्टर मैसेज लाइक दिस। आप जो है यहाँ से मैसेज को फ़िल्टर कर सकते हो। अगला जो है वो है म्यूट कर सकते हो और फॉरवर्ड कर सकते हो या फिर अटैच कर सकते हो, ठीक है। इस ईमेल को फॉरवर्ड करना है तो डायरेक्ट यहाँ से फॉरवर्ड भी कर सकते हो। इसके अलावा जो है इसमें और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आर्चीव आपको यहाँ पर भी मिल जाता है, डिलीट, यहाँ मार्क एज अ रीड और ये स्नोच। ये सारे ऑप्शन मैंने यहाँ पर भी बता दिए हैं, जो यहाँ पर है वो यहाँ पर भी आपको जो है शॉर्टकट में भी मिल जाएंगे। अभी देखिए ये जो खुला हुआ है ये इनबॉक्स खुला हुआ है। इनबॉक्स के अंदर आपको प्राइमरी मैसेज मिलते हैं। जितने भी ईमेल मिलेंगे, जितने भी ईमेल आप सेंड करेंगे वो सारे के सारे ईमेल यहाँ पर दिखाई देंगे। कोई अगर प्रमोशन का ईमेल आता है वो आपको यहाँ पर मिलेगा और कोई सोशल नेटवर्क से कोई ईमेल आता है तो वो आपको यहाँ पर मिलेगा। जैसे अगर आपने यूट्यूब चैनल बनाया है, फेसबुक बनाया है, ट्विटर बनाया है, इंस्टाग्राम बनाया है, तो ये सब सोशल मीडिया नेटवर्क हैं। अगर यहाँ से कोई ईमेल आता है तो वो आपको यहाँ पर मिलेगा इस वाले सेक्शन में। प्रमोशन वाले में वो कंपनियाँ आपको ईमेल करती हैं जो प्रमोशन अपना चाहती हैं। जैसे टेली सोल्यूशन ने देखिए यहाँ पर जो है एक ईमेल भेजा है। इसी तरीके से बहुत सारी कंपनियों के पास हमारा जो है ईमेल चला जाता है और वो लोग प्रमोशन के लिए अपना जो है यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट के लिए ईमेल करती रहती हैं। प्राइमरी में हमारे द्वारा भेजे गए ईमेल आते हैं और जितने भी लोग हमें ईमेल भेजते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर दिखाई देते हैं। ये तो रही इनबॉक्स की बात। अगला जो ऑप्शन है वो है स्टार्ट का। अगर आप किसी ईमेल को स्टार दे देते हो, यहाँ पर देखिए स्टार का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दोगे तो ये ईमेल जो है स्टार्ट के अंदर चला जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि एक ईमेल को मैं जो है आपको स्टार लगा करके दिखा देता हूँ। हम सोशल वाले पे चलते हैं और यहाँ पर जो है इस वाले ईमेल को जो है स्टार लगा देते हैं। इस पर हमने क्लिक कर दिया, देखिए स्टार लग चुका है। इस पर भी क्लिक कर देंगे, ये भी स्टार लग जाएगा। और अब जो है हम स्टार वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो देखिए दोनों के दोनों ईमेल जो है स्टार वाले फोल्डर में आ गए हैं। यानी कि जो भी हमें इंपॉर्टेंट ईमेल लगते हैं, जो जिनको हम अच्छी रेटिंग दे सकते हैं, एक तरीके से आप ये कह सकते हो, उनको जो है हम स्टार्ट लगा करके उनको जो है स्टार्ट वाले फोल्डर में सेव कर सकते हैं। स्नूज मैंने आपको बता दिया है कि जो हमें ईमेल पसंद नहीं है, जिनको हम हाइड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर स्नूज वाले फोल्डर में डाल सकते हैं। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है सेंट का। इस फोल्डर के अंदर वो सारे ईमेल दिखाई देते हैं जो हमने दूसरों को भेजा है, यानी कि जितने भी लोगों को हमने ईमेल भेजा है, अगर वो ईमेल हमें चेक करने हैं, वो ईमेल देखने हैं कि किन किन लोगों को हमने ईमेल भेजा है, तो वो जो ईमेल है वो सेंट वाले फोल्डर के अंदर आपको मिलेंगे। बस आप इस पर क्लिक करिए, जितने भी लोगों को आपने ईमेल यानी मेल किया होगा वो सारे के सारे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। अगला जो ऑप्शन है वो है ड्राफ्ट का। अगर आप किसी को ईमेल भेजते हो और भेज, भेजते वक्त अगर आपको लगता है कि नहीं अभी नहीं भेजना है और आप उसे कट कर देते हो तो वो ड्राफ्ट के अंदर सेव हो जाता है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर कंपोज पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर एक नया ईमेल जो है हम आ, भेजते हैं। यहाँ पर जो है मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ, हम इसी पे भेजेंगे। सब्जेक्ट में हम कुछ भी डाल देते हैं। मैं यहाँ पर जो है GULAB GURU ही डाल देता हूँ और विषय में हम यहाँ पर कुछ भी लिख देते हैं या फिर बिना लिखे ही कोई फाइल को ही अटैच कर देते हैं। यहाँ पर मैं एक फ़ोटो को अटैच कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो ले लेते हैं। मैं ये वाली फ़ोटो ले लेता हूँ और इसको जो है इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए इंसर्ट हो गया है। अब जो है मान लीजिए ये ईमेल अभी मैंने सेंड नहीं किया यानी भेजा नहीं है, मुझे लगता है कि ये ईमेल जो है अभी नहीं भेजना चाहिए। मैं जैसे ही यहाँ से कट करूँगा तो ये जो है ड्राफ्ट में सेव हो जाएगा। देखिए यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है ना, मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ड्राफ्ट के अंदर ये ईमेल जो है सेव हो गया है और हम जो है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोबारा से देखिए ये ओपन हो जाएगा और दोबारा से हम चाहें तो इसे सेंड कर सकते हैं या फिर अभी भी जो है यहाँ से कट कर देंगे तो ये ड्राफ्ट के अंदर ही सेव रहेगा। यहाँ से हमेशा के लिए हटाने के लिए आपको जो है डिलीट पर क्लिक कर देना होगा, ये हट जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है ड्राफ्ट का भी यूज़ कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरी कंप्लीट सेटिंग बता दी है, किस तरीके से क्या चीज़ें होती हैं, कौन से फोल्डर में क्या चीज़ें आती हैं। अगर आप मोर पर क्लिक कर दोगे तो और भी बहुत सारे फोल्डर मिलते हैं और बहुत सारी settings मिलती है जो कि हम लोग अगले पार्ट में सीखने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।